अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के उर्दू के बुक से सारे Objective Question को, आप लोगों के उर्दू के बुक से जितना भी Objective Question बनता है उन सारे ऑब्जेक्टिव को आज के इस वीडियो में कराने वाली हूँ। मैक्सिमम दो सौ से ज़्यादा क्वेश्चन होगा। सारे आप लोग के उर्दू के बुक से जितना भी Objective Question बनता है ना, सारा का सारा आप लोग को एक ही वीडियो में मिलेगा। मोस्ट V.V.I Objective Question है ये। और हालांकि मैं रिसेंटली वन बाई वन करके सात वीडियो में मैं आप लोगों को मोस्ट V.V.I objective कराई थी, लेकिन फिर मैं सोची कि उन सात वीडियो में मैं जितना भी Objective Question आप लोगों को कराई हूँ उन सभी Objective Question को मैं एक ही वीडियो में कंप्लीट करा दूँ। इस तरह आप लोगों को झंझट नहीं रहेगा वीडियो ढूंढने का कि पार्ट वन कहाँ है, पार्ट टू कहाँ है, पार्ट थ्री कहाँ है। एक ही वीडियो में सारा Objective Question आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। और एक तरह से उन सारे Objective Question का आप लोगों का रिवीजन भी हो जाएगा और मालूम चल जाएगा कि आप कितना Objective Question याद कर लिए हैं। मैं ज़्यादा Objective Question को समझाऊंगी नहीं, क्योंकि उन सात वीडियो में मैं हर एक एक पॉइंट को आ, मतलब एक्सप्लेन की थी, हर एक एक पॉइंट को समझाई थी। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को धड़ाधड़ आंसर बताते जाऊंगी, क्योंकि ये एक रिवीजन के तौर पर है, ताकि आप रिवाइज़ कर लें, सारा Objective Question आप लोग के माइंड में रिवाइज़ हो जाए, ठीक है। और ये वीडियो को आप लोग अपने एग्ज़ाम से पहले एक बार ज़रूर देख कर जाइएगा, ताकि और भी ज़्यादा आप लोगों के माइंड में सारा Objective Question रिफ्रेश हो जाए, ताज़ा ताज़ा हो जाए, और जब अगले दिन जाए एग्जाम देने के लिए तो धड़ाधड़ सारे Objective Question सही सही बना कर आए, ठीक है। इतना ये इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें, ताकि सभी के पास ये वीडियो पहुंच सके और वो भी सारे Objective Question का रिवाइज़ कर लें, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और जो स्टूडेंट और जो लोग मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब करके रखे हैं वो वीडियोज़ को लाइक शेयर वगैरह कर दें। तो चलिए हर एक एक क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखते चलिएगा और अपने से आंसर बताने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि सारे Objective Question का तो आप लोग आंसर जानते ही होंगे, ऑलरेडी मैं करा चुकी हूँ, तो, तो एक तरह से आप लोगों का ये रिवाइज हो रहा है सारा क्वेश्चन, तो अपने से बताने की कोशिश कीजिएगा और हर एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते चलिएगा। तो चलिए,
तो ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहला सवाल है कि शबनम कमाली कब पैदा हुए, यानी कि शबनम कमाली की पैदाइश कब हुई थी, तो वो हुई थी उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी को। ऑप्शन नंबर ए ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए देखिए दूसरा सवाल है, शबनम कमाली का असल नाम क्या है, उनका रियल नेम, तो वो उनका रियल नेम है Mustafa Raza. Option number B is your right answer. ये बहुत ही सिंपल है, आप लोगों को याद भी होगा। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, शबनम कमाली किस ज़िला में पैदा हुए, तो शबनम कमाली जो है वो पैदा हुई थी सीतामढ़ी ज़िला में, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, सुहैल अजीम आबादी के बचपन का नाम क्या था, तो वो था मुजीबुर रहमान। ये भी आप लोगों को मालूम होगा, ये कितना बार पूछा जा चुका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ।
देखिए अगला सवाल है, सुहैल अज़ीम आबादी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम क्या था? सुहैल अज़ीम आबादी के पहला अफसाना का किताब यानी कि कहानी का किताब का क्या नाम था? तो वो था चार चेहरे। Option number C is your right answer. चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि सुहैल अज़ीम आबादी की सुहैल अज़ीम आबादी कहाँ पैदा हुए? तो सुहैल अज़ीम आबादी पैदा हुए थे पटना में। Option number B is your right answer. Patna में पैदा हुए थे सुहैल अज़ीम आबादी। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है कि सुहैल अज़ीम आबादी का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि सुहैल अज़ीम आबादी का कौन सा कहानी आप लोगों के बुक में है? तो उसका क्या नाम है? उसका नाम है भाभी जान। चलिए फटाफट आगे बढ़िए, ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन था, आप लोगों को मालूम भी होगा। चलिए आगे बढ़िए, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? तो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी 10 जुलाई 1910 को। फ़रार किसका अफसाना है? तो फ़रार जो है आप लोग अपने से भी बताइए, फ़रार किसका अफसाना है? तो फ़रार जो है वो है डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना। जो फ़रार नाम का ये जो कहानी है डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन ने लिखी है। चलिए आगे बढ़िए, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? यानी कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जो है वो कौन से सब्जेक्ट पर मतलब उनको पकड़ थी? तो वो था कौन सा? वो था नफ्सियात, साइकोलॉजी। वो उर्दू के अलावा साइकोलॉजी पर भी उनकी पकड़ थी और साइकोलॉजी भी वो जानते थे और ज़्यादातर वो दिलचस्पी साइकोलॉजी पर ही रखते थे। नफ्सियात उनका मतलब मेन सब्जेक्ट था। चलिए आगे बढ़िए, कमर जहाँ का ताल्लुक़ सूबा बिहार के किस ज़िले से है? तो कमर जहाँ का ताल्लुक़ जो है सूबा बिहार के समस्तीपुर ज़िला से। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोग का सही जवाब। कटी हुई शाख किसका अफसाना है? तो कटी हुई शाख जो है ये अफसाना है यानी कि कहानी है। किसका कहानी है? तो ये कहानी है कमर जहाँ की। कमर जहाँ जो है वो कटी हुई शाख नाम का ये कहानी लिखे हैं। चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। कमर जहाँ का ताल्लुक़ किस यूनिवर्सिटी से था? तो कमर जहाँ का जो ताल्लुक़ था वो था Bhagalpur university. Option number C हो गया आप लोगों का सही जवाब। कमर जहाँ के एक अफसानवी मजमुआ का नाम लिखिए, यानी कि कमर जहाँ की कोई एक अफसाना कहानी के किताब का नाम लिख देना है। तो उसका क्या नाम है? उसका नाम है Charagar. Option number D is your right answer. अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यानी कि पंद्रह है कि निगार अजीम की पैदाइश कब हुई? उन्नीस सौ पचपन में कि उन्नीस सौ छप्पन में कि उन्नीस सौ सत्तावन में? तो इसका राइट आंसर पता है क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। निगार अजीम जो है ना तो उन्नीस सौ पचपन में पैदा हुई थी, ना तो छप्पन में, ना सत्तावन में। इनमें से कोई नहीं हो जाएगा आप लोगों का, ये सब गलत है। ये इसमें से कोई भी अगर आप लगा देते हैं बिना जाने तो गलत हो जाएगा। Option number D is your right answer. चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि निगार अजीम का असल नाम क्या है? निगार अजीम का असल नाम, रियल नेम बताना है आप लोगों को, तो वो है मेहर निगार। ये तो बहुत ही सिंपल है, आप लोगों को पहले से ही मालूम होगा। चलिए आगे बढ़िए, एक मिनट।
हाँ चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, यानी कि निगार अज़ीम का कौन सा कहानी आप लोगों के बुक में है, तो वो है आशियाना, ऑप्शन नंबर बी, ये आप लोगों को मालूम भी होगा। चलिए आगे बढ़िए, निगार अज़ीम ने किस मजमून में एमए किया? तो निगार अज़ीम जो है वो कौन से मजमून में, तो वो की थी निगार अज़ीम जो है वो उर्दू फ़ारसी में एमए की थी, तो ये आप लोगों का आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़िए, निगार अज़ीम का मजमुआ गहन कब शाये हुआ, यानी कि निगार अज़ीम का जो किताब है गहन वो कब प्रकाशित किया गया? तो वो प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को। Option number B is your right answer. अब अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस कि आशियाना के अफसाना निगार का नाम बताइए, यानी कि आशियाना नाम के इस कहानी के कहानीकार का नाम लिखना है, यानी कि कहानी के लिखने वाले का नाम बताना है, तो वो है निगार अज़ीम। निगार अज़ीम जो है वो आशियाना नाम के इस कहानी को लिखे हैं। ठीक है, अब देखिए यही क्वेश्चन को यहाँ पर भी पूछा था कि निगार अज़ीम का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है, तो वो था आशियाना। अब यही वाले क्वेश्चन को बस घुमा कर पूछ दिया है यहाँ पर कि आशियाना के अफसाना निगार का नाम बताइए, तो वो है निगार अज़ीम। तो अगर आप लोगों को चैप्टर और उसके राइटर का नाम याद है तो आप आसानी से किसी तरह भी क्वेश्चन घुमा कर पूछे आप आसानी से बता सकते हैं। चलिए आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम क्या है? तो निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम है गर्द आवारगी। ठीक, अगला सवाल देखिए, निगार अज़ीम का अफसाना आशियाना किस तरह का अफसाना है? ये जो अफसाना कहानी है आशियाना, ये किस तरह का अफसाना है? तो ये एक नफ्सियाती कहानी है, साइकोलॉजी पर आधारित है ये कहानी। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। अब देखिए अगला सवाल है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है? तो ग्लोबल वार्मिंग जो है वो एक संगीन मसला है, सीरियस मसला है, ये आप लोगों को मालूम भी होगा। तो option number C is your right answer. ये कितना बार मैं आप लोगों को बता भी चुकी हूँ और क्वेश्चन पूछा जा भी चुका है, ठीक है, तो ये आप लोगों को तो मालूम रहना ही चाहिए। आगे देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड में कितना इजाफा हुआ है, यानी कि C O two gas, carbon dioxide gas में कितना परसेंट की बढ़ंती हुई है, तो वो हुई है इकतीस प्रतिशत की, थर्टी वन परसेंट की बढ़ंती सी ओ टू गैस में हो चुकी है। आगे बढ़िए, ज़मीन का दर्जा हरारत पिछले सौ वर्षों में कितना बढ़ गया है? तो जो ज़मीन का दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर है पिछले सौ वर्षों में, सौ सालों में zero point seven five degree centigrade बढ़ गया है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, बाल विज्ञान बाल विज्ञान कांग्रेस दो हज़ार आठ हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाक़द हुआ था? ये भी आप लोगों को मालूम रहना ही चाहिए, क्योंकि आप लोगों को मैं बता रही बता भी चुकी हूँ जब भी ऑब्जेक्टिव करा रही थी वहाँ पर भी, और जब चैप्टर पढ़ा रही थी वहाँ पर भी, मतलब ये बहुत ही आसान है। बाल विज्ञान कांग्रेस दो हज़ार आठ हिंदुस्तान के किस शहर में मुनाक़द हुआ था? तो वो हुआ था ऑप्शन नंबर सी दीमापुर में। ठीक, अगर अगला क्वेश्चन देखिए, क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस कब हुई थी? तो क्योटो में ग्लोबल वार्मिंग पर कॉन्फ्रेंस जो है वो दो हज़ार सात ईस्वी में हुई थी। Option number A is your right answer. चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ कि सर सैयद अहमद खां की पैदाइश कब हुई? ये तो बहुत ही आसान है। सर सैयद अहमद खां की पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुआ था अट्ठारह सौ सत्रह ईस्वी को। Option number B is your right answer.
आगे बढ़िए, सर सैयद के वालिद का नाम क्या था, यानी कि सर सैयद अहमद खां के पिता, उनके फादर का क्या नाम था? तो वो था मीर मुतक्की। अब देखिए यहाँ पर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि मीर तकी होगा कि मीर मुतक्की होगा, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा मीर मुतक्की रहेगा, मीर मीर मुतक्की, सॉरी मीर मुतक्की, ठीक। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है, यानी कि सर सैयद का कौन सा ऐसे निबंध आप लोगों के बुक में है? तो वो है रया। रया नाम का जो मजमून है वह आप लोगों के बुक में है। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। सर सैयद की वफ़ात कब हुई, यानी कि उनकी मौत कब हुई थी? तो उनकी मौत हुई थी अट्ठारह सौ अंठानवे ईस्वी को। Option number B is your right answer. अदब के पहचान के मजमून निगार कौन है? तो अदब के पहचान के जो मजमून निगार हैं, यानी कि अदब के पहचान नाम के इस मजमून को किसने लिखा है? तो वो लिखे हैं अब्दुल मुगनी ने। Option number B is your right answer. Abdul Mughni जो है वो अदब की पहचान नाम के इस मजमून, इस निबंध को लिखे हैं। ये क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को मालूम भी होगा क्योंकि बार बार ये पूछा जाता है, तो इसको अगर आप लोगों को नहीं भी मालूम था तो अभी के अभी याद कर लीजिए ताकि क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे तो आप लोग सही टिक करके आएँ। चलिए आगे बढ़िए। अदब के पहचान किस तरह का मजमून है? जो अदब की पहचान नाम का ये जो मजमून है ये किस तरह का निबंध है, किस तरह का मजमून है? तो ये है तनकीदी मजमून। इनमें अब्दुल मुगनी की किताब कौन है? तो इनमें जो है अब्दुल मुगनी की किताब है ज़्यादा एतदाल। Option number C is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए। अब्दुल मुगनी ने किस मदरसा में तालीम हासिल किया? तो अब्दुल मुगनी जो थे वो मदरसा शमसुल हुदा में तालीम हासिल किए थे, अपनी शिक्षा को लिए थे। चलिए आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन यानी कि चौदह कि अब्दुल मुगनी के वालिद का नाम क्या था? तो अब्दुल मुगनी का वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था Abdul Rauf. Option number C is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए। भीमराव अंबेडकर के वालिदा का नाम क्या था? यानी कि भीमराव अंबेडकर के वालिदा, उनकी माँ का नाम बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Bhim Bai. Bhim Bai जो है वो भीमराव अंबेडकर के वालिदा यानी कि उनकी माँ का नाम था। और ये आप लोगों को मालूम भी होगा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है। तो इसमें तो आप लोगों को ये नहीं बोलना है कि मुझको ये नहीं मालूम है, ये बहुत ही सिंपल है, एक बार में याद हो जाता है क्योंकि भीमराव अंबेडकर के नाम से उनकी माँ का नाम है भीमबाई। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। भीमराव अंबेडकर के वालिद फ़ौज के किस अहदे से रिटायर हुए? ठीक है, तो जो भीमराव अंबेडकर के वालिद यानी कि उनके पिताजी थे वो फौज के फौज के सॉरी फौज के किस ओहदा से, किस पोस्ट से रिटायर हुए थे? तो वो रिटायर हुए थे मेजर के पोस्ट से। ठीक, भीमराव आज़ाद हिंदुस्तान के किस अहदे पर फायज़ हुए? ठीक है, तो भीमराव अंबेडकर जो है वो हिंदुस्तान के वज़ीर कानून, ऑप्शन नंबर सी, वज़ीर कानून के पोस्ट पर वो फायज़ हुए थे। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है भीमराव के वालिद का नाम क्या था?
तो भीमराव के वालिद का नाम था, बताइए आप लोग, ये बहुत ही यूनिक नाम है, आप लोगों को मालूम भी होगा, रामजी मालोजी सकपाल। यूनिक नाम है, बहुत ही जल्दी याद हो जाता है। तो ये हो गया आप लोगों का option number A is your right answer. आगे बढ़िए, बुध सॉरी बुध बुद्ध मज़हब में नरवान का क्या तसूर है? तो बुद्ध मज़हब में नरवान का तसूर है खुदा की इरफान हासिल करना। Option number B is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए, भीमराव की शादी किससे हुई थी? तो भीमराव की शादी हुई थी रामाबाई से। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए फटाफट, अगला क्वेश्चन देखिए कि लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब हुई? तो लुत्फुर रहमान की पैदाइश यानी कि उनका जन्म हुआ था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी। लुत्फुर रहमान की पैदाइश यानी कि उनका जन्म उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में हुआ, हुआ था। आगे बढ़िए, लुत्फुर रहमान किस पार्टी के एमएलए रहे? तो लुत्फुर रहमान, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप लोगों को मालूम भी होगा, राजद पार्टी के एमएलए रहे थे। आगे बढ़िए, ड्रामा की तकमील का लाजमी अंसुर क्या है? तो ड्रामा की तकमील का जो लाजमी अंसुर है वो है स्टेज। स्टेज के बिना आप लोग ड्रामा दिखा ही नहीं सकते, तो इस ड्रामा में जो है ना स्टेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है कि लुत्फुर रहमान का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है, यानी कि लुत्फुर रहमान का कौन सा ऐसे आप लोगों के बुक में है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा उर्दू ड्रामा निगारी और आगा असर। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, लुत्फुर रहमान के वालिद का नाम क्या था, यानी कि लुत्फुर रहमान के पिताजी का क्या नाम था? तो उनका नाम था अब्दुल गफूर। ये आप लोगों को मालूम रहना चाहिए, कितना बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, आगे बढ़िए, आगा हशर के किसी एक ड्रामा का नाम लिखिए। तो आगा हशर के किसी एक ड्रामा का नाम बता देना है और यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है, बताइए कौन सा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रुस्तम और सोहराब। चलिए आगे बढ़िए फटाफट, अगला क्वेश्चन, नज़ीर अहमद की पैदाइश यूपी के किस ज़िले में हुई? यानी कि नज़ीर अहमद की पैदाइश यानी कि उनका जन्म यूपी के किस ज़िले में हुई थी? तो वो हुई थी, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी बिजनौर में। ये आप लोगों को मालूम भी होगा, ये बहुत ही मतलब आसान और सिंपल क्वेश्चन है और ये बार बार पूछा जा चुका है और इसीलिए आप लोगों को ये मालूम रहना चाहिए। नज़ीर अहमद की पैदाइश जो है यूपी के बिजनौर नाम के ज़िले में हुई थी। चलिए आगे बढ़िए, फहमीदा नसूह की क्या थी? तो जो फहमीदा थी, आप लोग ज़रा बताने की कोशिश करेंगे, फहमीदा नसूह की क्या थी? फहमीदा जो थी वह नसूह की बीवी थी, जबकि हमीदा जो है वो नसूह की बेटी रहती है। यहाँ पर फहमीदा नसूह की बीवी और हमीदा नसूह की बेटी रहती है। तो क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि हमीदा नसूह की क्या थी, तो हमीदा नसूह की बेटी थी, याद रखिएगा। और ये जो फहमीदा है वो बीवी थी। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ कि तौबतुल नसूह किस का नाविल है? तो तौबतुल नसूह जो है वो नाविल है आप लोगों के नज़ीर अहमद का। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का राइट आंसर। अगला सवाल देखिए नज़ीर अहमद के पहले नाविल का नाम क्या है? तो नज़ीर अहमद के पहले ना, नाविल का नाम है मिरातुल उरूस। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चलिए आगे बढ़िए। नज़ीर अहमद ने किसकी तालीम व तरबियत के लिए नाविल लिखे? तो नज़ीर अहमद जो है वो अपनी बेटियों की तालीम व तरबियत के लिए नाविल लिखे थे। नज़ीर अहमद का इंतकाल कब हुआ? तो नज़ीर अहमद का इंतकाल हुआ था कब? ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ दस में ईस्वी में। ठीक है, फटाफट आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए कि गालिब की पैदाइश कब हुई? तो मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश, ये तो बहुत ही सिंपल और फेमस क्वेश्चन है, ये बार बार आप लोगों के एग्जाम में पूछा जाता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में जो है गालिब की पैदाइश हुई थी। मिर्ज़ा गालिब किस शहर में पैदा हुए? तो मिर्ज़ा गालिब जो है वो आगरा शहर में पैदा हुए थे। ये तो बहुत ही आसान है। चलिए आगे बढ़िए। मिर्ज़ा गालिब के वालिद का नाम क्या था? उनके पिताजी का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Abdullah Beg. Option number B is your right answer. इसका भी आंसर आप लोगों को मालूम होगा। ठीक है, आगे बढ़िए। ख़ुतूत गालिब के एक मजमुआ का नाम लिखिए। यहाँ पर गालिब के ख़तूत, ओ सॉरी ख़ुतूत, उनके लेटर का मजमुआ का नाम बताना है, यानी कि ख़ुतूत के किताब का नाम बताना है। तो क्या नाम है उसका, आप लोग खुद से भी बताने की कोशिश कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊद हिंदी, ऑप्शन नंबर सी। ऊद हिंदी जो है ये ख़त का मजमुआ है, यानी कि ख़त का किताब है जिसको गालिब ने लिखा है, मिर्ज़ा गालिब ने। चलिए आगे बढ़िए। शामिल निसाब ख़त में गालिब ने किसको मुखातिब किया है? तो शामिल निसाब ख़त जो है, यानी कि आप लोगों के बुक में जो ख़त दिया गया है उस ख़त में गालिब जो है वो ख़त किसके लिए लिखे हैं, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? करामत हुसैन। करामत हुसैन को वो ख़त लिखे हैं जो आप लोगों के बुक में पढ़ना है। चलिए फटाफट आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि मैंने वह अंदाज़ ईजाद किया कि मेरा कि मरासला को मुकालमा बना दिया, या कौल किसका है? ये भी क्वेश्चन आप लोगों का पूछा जा चुका है, फेमस क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Mirza Ghalib. Mirza Ghalib का ये कौल था कि मैंने मैंने वह अंदाज़ ईजाद किया कि मरासला को मुकालमा बना दिया। तो ये हो गया आप लोगों का राइट आंसर। आगे बढ़िए, गालिब का मज़ार कहाँ है? तो गालिब का मज़ार है दिल्ली में। गालिब के ख़तूत के किसी एक मजमुआ का नाम क्या है? तो गालिब के ख़तूत के एक मजमुआ यानी कि एक किताब का नाम क्या है? तो यहाँ पर आप लोगों को क्या आंसर हो जाएगा? यहाँ पर आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा उर्दू मुअल्ला। देखिए यही क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर भी पूछा था कि यहाँ पर देखिए ख़ुतूत गालिब के एक मजमुआ का नाम लिखिए, यानी कि गालिब की ख़त का किताब का नाम लिखा लिखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन में ऊद हिंदी था तो आप लोग ऊद हिंदी लगा दिए, लेकिन यहाँ पर वही क्वेश्चन पूछा है कि गालिब के ख़ुतूत के किसी एक मजमुआ का नाम लिखिए, यानी कि गालिब के ख़त के किताब का नाम लिखना है। तो यहाँ पर ऊद हिंदी नहीं है, उर्दू मुअल्ला है, तो उर्दू मुअल्ला हो जाएगा आप लोगों का राइट आंसर। ठीक है, ये ये जो उर्दू मुअल्ला नाम का किताब है ये ख़त का किताब है जिसको गालिब ने ही लिखा है। और ऊद हिंदी नाम का भी जो किताब है वो भी क्या है, ख़त का किताब है जिसको मिर्ज़ा गालिब ने लिखा है। तो ऑप्शन में अगर ऊद हिंदी देता है तो ऊद हिंदी लगा दीजिएगा, अगर उर्दू मुअल्ला देता है तो उर्दू मुअल्ला लगा दीजिएगा, सिंपल। चलिए आगे बढ़िए। गालिब ने कितने खतूत लिखे? तो गालिब जो है वो टोटल लगभग नौ सौ खतूत लिखे थे। आर्यभट्ट की पैदाइश कहाँ हुई? तो आर्यभट्ट की पैदाइश हुई थी बिहार में। Option number A is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए। आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह कहाँ कायम किया? तो आर्यभट्ट जो है वो अपना तजर्बागाह यानी कि रिसर्च सेंटर तरेगना में कायम किए थे। ठीक है, तरेगना में स्थापित किए थे, वहीं मतलब अपना रिसर्च सेंटर खोले थे और वहीं से रिसर्च किया करते थे आर्यभट्ट। ठीक है, आगे बढ़िए। आर्यभट्ट का ताल्लुक किस दौर से था? ये तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। आर्यभट्ट का ताल्लुक जो है वो गुप्त अहद से था, गुप्त दौर से था। अब देखिए अगला सवाल है कि एक मिनट, हम्म अब देखिए अगला सवाल है कि आर्यभट्ट ने किस साइंसदां की रहनुमाई की थी? तो आर्यभट्ट जो है वो पाइथागोरस नाम के साइंसदां यानी कि साइंटिस्ट की रहनुमाई की थी। ठीक है, एक तरह से आर्यभट्ट जो है वो पाइथागोरस को राय दिया करते थे। आगे बढ़िए, हिंदुस्तान में गुप्त दौर को कैसा दौर कहा जाता है? तो हिंदुस्तान में गुप्त दौर को सुनहरा दौर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। अब चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है कि शहबाज की पैदाइश किस सूबे में हुई? तो शहबाज की पैदाइश हुई थी बिहार में। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का राइट आंसर। शहबाज की पैदाइश किस साल हुई? तो शहबाज की पैदाइश हुई थी 1860 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का राइट आंसर। तफरीहुल कुलूब के मुसन्निफ़ का नाम बताइए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शहबाज। चलिए फटाफट आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए। निसाब में शामिल ख़त में शहबाज ने अपनी बेटी को मुखातिब किया है, उसका नाम बताइए। जो आप लोगों के बुक में ख़त है जिसको शहबाज ने लिखा है, तो वो ख़त जो है शहबाज अपनी बेटी को लिखे हैं, तो शहबाज की बेटी का नाम आप लोगों को बताना है। शहबाज की बेटी का क्या नाम है? तो वो है Sughra. Option number D is your right answer. ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, आप लोगों को मालूम भी होगा और सिंपल है। चलिए आगे बढ़िए। मेहदी अफादी यूपी के किस शहर में पैदा हुए? तो मेहदी अफादी जो है वो यूपी के गोरखपुर में पैदा हुए थे। मेहदी अफादी का असल नाम यानी कि उनका रियल नेम क्या था? तो उनका रियल नेम था Mehdi Hasan. Option number A is your right answer. Mehdi Afadi ने कितनी शादियाँ की? तो इसका आंसर, इसका ऑप्शन देखिए यहाँ पर दिया है। मेहदी अफादी जो है वो कितनी शादियाँ किए थे? तो वो जो है तीन शादियाँ किए थे। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। मेहदी अफादी ने ज़ेर निसाब ख़त में किसको मुखातिब किया है? यानी कि मेहदी अफादी जो है वो आप लोगों के जो बुक में ख़त लिखे हैं उस ख़त को मेहदी अफादी ने किसके लिए लिखा है?
तो वो लिखे थे मकबूल अहमद समदानी को। मेहदी अफादी जो है वो ख़त लिखे थे मकबूल अहमद समदानी को। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा और किस ज़ुबान में महारत हासिल था? तो उर्दू के अलावा वो अंग्रेज़ी भी जानते थे मेहदी अफादी। मेहदी अफादी की बेगम किस नाम से मशहूर हुई? तो मेहदी अफादी की बेगम जो है वो बेगम मेहदी के नाम से मशहूर हो गई। बेदी से इंटरव्यू किसने लिया था? तो बेदी से इंटरव्यू जो है वो इस्मत चुगताई ली थी। हालांकि बेदी से, राजेंद्र सिंह बेदी से दो लोग इंटरव्यू लिए थे, एक इस्मत चुगताई और एक फैयाज़ रिफ़त। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में फैयाज़ रिफ़त नहीं दिख रहा है, सिर्फ इस्मत चुगताई दिख रही हैं, तो इनको आप लोग सही टिक कर देना है। अगर इस्मत चुगताई ऑप्शन में ना रहे, फैयाज़ रिफ़त रहे, तो आप लोग फैयाज़ रिफ़त लगा दीजिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। बेदी के पहले अफसाने का नाम क्या है? तो बेदी के पहले अफसाने का नाम है महारानी का तोहफ़ा। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। बेदी की पैदाइश किस शहर में हुई? तो बेदी की पैदाइश हुई थी लाहौर में। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। शामिल निसाब इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया गया है? यानी कि आप लोगों के बुक में जो इंटरव्यू है वो उस इंटरव्यू में किसका इंटरव्यू लिया गया है? तो वो है Rajendra Singh Bedi. Option number C हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ कि बेदी का इंतकाल कब हुआ? तो बेदी का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। Option number A is your right answer. Chakbast की पैदाइश कब हुई? तो चकबस्त की पैदाइश हुई है अट्ठारह सौ बयासी को। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चकबस्त की पैदाइश कहाँ हुई? तो चकबस्त की पैदाइश हुई थी ऑप्शन नंबर सी फैज़ाबाद में। ठीक, आगे बढ़िए। निसाब में शामिल नज़्म मनाजिर कुदरत के शायर कौन है? यानी आप लोगों के बुक में जो नज़्म है, कविता है जिसका नाम है मनाजिर कुदरत, इस मनाजिर कुदरत नाम के नज़्म के लिखने वाले कौन हैं, शायर कौन है? तो वो है Chakbast. Option number A is your right answer. चलिए अगला क्वेश्चन है कि चकबस्त का पूरा नाम क्या था? तो चकबस्त का पूरा नाम था Pandit Braj Narayan. Option number B is your right answer. इसका आंसर आप लोगों को मालूम होना चाहिए, बहुत ही सिंपल है। चकबस्त का इंतकाल कहाँ हुआ? तो चकबस्त का इंतकाल हुआ था रायबरेली में। अगला क्वेश्चन देखिए, चकबस्त का इंतकाल कब हुआ? तो चकबस्त का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में। Option number C is your right answer. अब आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए, जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई? तो जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी को। Option number A is your right answer. Jagannath Azad की पैदाइश पाकिस्तान के किस ज़िले में हुई? तो जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश हुई थी पाकिस्तान के ज़िला समझ सॉरी मियाँ वाली में, मियाँ वाली में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोग का सही जवाब। इंडिया गेट कहाँ वाक़ है? तो इंडिया, ये तो बहुत ही सिंपल है। इंडिया गेट कहाँ है जी? तो इंडिया गेट आप लोगों को भी मालूम है कि दिल्ली में है, तो इसमें तो कुछ सोचने समझने की ज़रूरत ही नहीं है। इंडिया गेट दिल्ली में है। Option number B is B is sorry option number A is your right answer. इसको आसानी से टिक कर लेंगे। चलिए आगे बढ़िए। नज़्म इंडिया गेट के शायर कौन है?
तो नज़्म इंडिया गेट यानी कि जो कविता है इंडिया गेट, इसके लिखने वाले कौन हैं? तो इसके लिखने वाले हैं Jagannath Azad. Option number C is your right answer. Jagannath Azad के वालिद का नाम क्या था, यानी कि जगन्नाथ आज़ाद के पिताजी का क्या नाम था? तो उनके पिताजी का नाम था तुलूक चंद महरूम। ठीक है, इंडिया गेट की तामीर किस हुक्मरान ने की, यानी कि इंडिया गेट को किसने बनवाया? शेर शाह सूरी ने कि अंग्रेज़ों ने कि मुग़ल हुक्मरान ने कि खिलजियों ने? बताइए तो ऑप्शन नंबर इसका कौन सा राइट हो जाएगा? आप लोग खुद से भी बताइए, इंडिया गेट को किसने बनवाया? तो बनवाया था अंग्रेज़ों ने। ठीक है, निसाब में शामिल नज़्म हम नौजवां है के शायर कौन है, यानी कि आप लोगों के बुक में जो नज़्म दिया गया है कविता जिसका नाम है हम नौजवां हैं, तो इस हम नौजवां हैं नाम की कविता के लिखने वाले कौन है, शायर कौन है? तो वो है Parvez Shahidi. Option number A is your right answer. Parvez Shahidi की पैदाइश कब हुई? तो परवेज़ शाहदी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ दस ईस्वी में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है कि परवेज़ शाहदी पटना सिटी के किस मोहल्ले में पैदा हुए? तो वो पैदा हुए थे लोधी कटरा में। परवेज़ शाहदी के वालिद का नाम क्या था? तो परवेज़ शाहदी के वालिद का नाम था Syed Ahmad Hussain. Option number C आप लोगों का हो गया सही जवाब। परवेज़ शाहदी का असल नाम क्या था, यानी कि उनका रियल नेम? तो परवेज़ शाहदी का रियल नेम था Syed Ikram Hussain. Option number B is your right answer. अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि तसलीस से हयात की इशाअत कब हुई, यानी कि तसलीस हयात नाम का ये जो किताब है, क्रिएशन है, इसकी इसको कब प्रकाशित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आज़ादी के बाद। निदा फाजली की पैदाइश कब हुई? तो निदा फाजली की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। निदा फाजली की पैदाइश कहाँ हुई? तो निदा फाजली की पैदाइश हुई थी ग्वालियर में। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन है कि निदा फाजली ने अपनी नज़मों में समाज के किस तबके के मसाइल को उभारा है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, कमज़ोर तबका। शामिल निसाब नज़्म बिजली का खम्बा के शायर कौन है, यानी कि जो आप लोगों के बुक में नज़्म कविता दिया गया है जिसका नाम है बिजली का खम्बा, तो इस बिजली के खम्बे नाम की कविता के राइटर कौन है, शायर कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Nida Fazli. Option number A is your right answer. चलिए आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन देखिए कि बिजली का खम्बा के अलावा निदा फाजली की कौन सी नज़्म हमारे निसाब में शामिल है, यानी कि बिजली के खम्बा नाम की इस कविता के अलावा निदा फाजली की कौन सी कविता आप लोगों के बुक में है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नज़्म बहुत आसान थी पहले। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। बिजली के खम्बे के अलावा नज़्म बहुत ही नज़्म बहुत आसान थी पहले, इस कविता को भी निदा फाजली ने ही लिखा है। चलिए आगे बढ़िए।
देखिए अगला सवाल है, निदा फाजली का इंतकाल कब हुआ? तो निदा फाजली का इंतकाल हुआ था, बताइए, ऑप्शन में है 2007, 2008, 2009। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोई नहीं। ना तो निदा फाजली का इंतकाल हुआ था 2007 में, ना ही 2008 में, ना ही 2009 में। ठीक है, तो इसका राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। सैयद मोहम्मद जाफ़री की सन पैदाइश क्या है? ठीक है, तो सैयद मोहम्मद जाफ़री जो है वो उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में पैदा हुए थे। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, सैयद मोहम्मद जाफ़री कहाँ पैदा हुए? तो सैयद मोहम्मद जाफ़री जो है वो लाहौर में पैदा पैदा हुए थे, उनकी पैदाइश जो है लाहौर में हुई थी। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का राइट आंसर। सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था? तो उनके पिताजी का नाम था सैयद मोहम्मद अली जाफ़री। ठीक है, और ये आप लोगों को आंसर मालूम भी होगा क्योंकि देखिए बाप और बेटे का नाम मिलता जुलता है। आ, मतलब बाप का क्या नाम है, इनके वालिद का क्या नाम है, सैयद मोहम्मद अली जाफ़री, और बेटे का क्या नाम है, सैयद मोहम्मद जाफ़री। बस सिर्फ अली हट गया है, तो ये तो बिल्कुल आसान है याद करना। चलिए आगे बढ़िए, सैयद मोहम्मद जाफ़री के मजमुआ का नाम क्या है? तो उसका नाम है शुह तहरीर। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। दर्ज ज़ैल में दर्ज ज़ैल शुअरा में मज़ाह के शायर कौन है? तो वो हैं Dilawar Figar. Option number B is your right answer. Ghalib का पूरा नाम क्या था? ये तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है। गालिब का पूरा नाम किसको नहीं मालूम है? मिर्ज़ा गालिब का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी असदुल्लाह खां गालिब। मिर्ज़ा गालिब का पूरा नाम क्या था? मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए, गालिब शायरी में पहले पहल क्या तखल्लुस रखते थे? तो गालिब जो है मिर्ज़ा गालिब वो शायरी में सबसे पहले असद तखल्लुस लिखा करते थे, फिर बाद में वो असद हटा दिए और गालिब लगाना शुरू कर दिए। अब देखिए अगला सवाल है कि गालिब किस सन में पैदा हुए? तो ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसके पहले भी पूछा गया था। गालिब की सन पैदाइश यानी कि गालिब कब पैदा हुए थे? तो गालिब की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। अगला क्वेश्चन देखिए कि गालिब के आबा अजदाद कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो यानी कि गालिब, मिर्ज़ा गालिब के जो बाप दादा थे वो कहाँ से हिंदुस्तान आए थे? तो वो ईरान से आए थे। ठीक है, ईरान से जो गालिब के बाप दादा थे वो हिंदुस्तान आए थे। तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना, ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। गालिब की परवरिश किसके ज़ेर साया हुई? तो गालिब की जो परवरिश हुई थी उनके चचा नसरुल्लाह बेग के ज़ेर साया हुई थी। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोग का सही जवाब। देखिए यहाँ पर चचा नसरुल्लाह भी है और यहाँ पर चचा नसरुल्लाह बेग है। ठीक है, तो यहाँ पर जब लास्ट में बेग लगा हुआ दिखाई दे वही टिक करना है। अब यहाँ पर ये ऑप्शन नहीं रहता, कोई दूसरा नाम दे दिया गया रहता, जैसे कि यहाँ पर कोई दूसरा नाम मान लीजिए अहमद फिराज दे दिया गया रहता, तब ये आप लोगों का सही जवाब होता। लेकिन अब यहाँ पर दोनों दिया है, चचा नसरुल्लाह और यहाँ पर चचा नसरुल्लाह बेग, तो अब यहाँ पर जो है राइट आंसर डी हो जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पर कोई और दूसरा नाम रहता, अहमद फिराज या फिर कोई भी दूसरा नाम, तो राइट आंसर ये हो जाता। ठीक है, तो ये याद रखना है कि लास्ट में बेग रह, लगा रहना चाहिए। चलिए आगे बढ़िए अगले सवाल की तरफ। गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ? तो गालिब का इंतकाल हुआ था अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। Option number D is your right answer. Parvez Shahidi की अहलिया का नाम बताइए, यानी कि परवेज़ शाहिदी की वाइफ का नाम आप लोगों को बताना है, तो वह है फजीलतुन्निसा बेगम। ठीक, ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। मिर्ज़ा शौक का असल नाम क्या था, उनका रियल नेम? तो उनका रियल नेम था तसद्दुक हुसैन ख़ां। देखिए यहाँ पर लिखने में गलती हो गई है, देखिए इस तरह लिखा जाएगा तसद्दुक हुसैन ख़ां। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। मिर्ज़ा शौक की सन पैदाइश क्या है? तो मिर्ज़ा शौक की सन पैदाइश है सत्रह सौ तिरासी। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोग का सही जवाब। मिर्ज़ा शौक का ख़ानदानी पेशा क्या था? तो मिर्ज़ा शौक का ख़ानदानी पेशा था तबाबत का। ठीक है, ये जो है ना हकीम का काम किया करते थे, जड़ी बूटी वगैरह। तो ये हो गया आप लोग का सही जवाब। मिर्ज़ा शौक की मसनवी का नाम बताइए, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी फरेब इश्क। ठीक है, नसीम का पैदाइश कब हुई? तो नसीम की पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ ग्यारह ईस्वी को। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। नसीम का पूरा नाम क्या था? तो इनका पूरा नाम था Daya Shankar Naseem. Option number C is your right answer. Next question, Naseem कहाँ पैदा हुए? तो नसीम जो है वो लखनऊ में पैदा हुए थे। ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। नसीम की मसनवी का नाम बताइए, तो नसीम की मसनवी का नाम है गुलजार नसीम। ये तो बहुत ही आसान है, ये बार बार पूछा गया और फेमस क्वेश्चन है। शायरी में नसीम किसके शागिर्द थे, यानी कि शायरी में जो है नसीम किसके स्टूडेंट थे, शागिर्द थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आतिश, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़िए। नसीम के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था? उन, तो उनके पिताजी का नाम था पंडित गंगा प्रसाद कोल। मिर्ज़ा शौक का इंतकाल कब हुआ? तो मिर्ज़ा शौक का इंतकाल हुआ था अट्ठारह सौ इकहत्तर ईस्वी को। Option number C is your right answer. Naseem का इंतकाल कब हुआ? तो नसीम का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को। Option number B is your right answer. चलिए अब फटाफट आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है कि मसफ़ी का पूरा नाम क्या था? तो मसफ़ी का पूरा नाम क्या हो जाएगा? Ghulam Hamdani Mushafi. Option number A is your right answer. Mushafi की पैदाइश कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी अमरोहिया में। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। मसफ़ी के ज़ेर निसाब मसनवी का नाम बताइए, जो आप लोगों के बुक में दिया गया है मसफ़ी का मसनवी, उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है Aghaz Dastan. Option number C is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए फटाफट। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि उर्दू के पहली मसनवी कौन है? उर्दू की जो है पहली मसनवी का नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
Option number B Kadam Rao Padam Rao. Unique name है, आप लोगों को याद भी होगा और ये मैं आप लोगों को कराई भी थी, तो एक तरह से ये रिवीजन के तौर पर आप लोग देख रहे हैं तो एक तरह से आप लोगों को रिवाइज भी हो जाएगा और मालूम भी चल जाएगा कि आप मतलब कितना जानते हैं क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, तो आप लोग अपने से भी बताने की कोशिश कीजिए। ठीक है, आगे बढ़िए। मुबारक अजीम आबादी की पैदाइश कब हुई? तो मुबारक अजीम आबादी की पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को। Option number A is your right answer. Mubarak Azimabadi की पैदाइश कहाँ हुई? तो मुबारक अजीम आबादी की पैदाइश हुई थी ताजपुर में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर सेवन कि मुबारक अजीम आबादी की पैदाइश दरभंगा के किस ज़िला में हुई? तो वो हुई थी समस्तीपुर ज़िला में। मुबारक अजीम आबादी के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था? तो उनके पिताजी का नाम था Fida Hussain Wamaq. Option number C is your right answer. आगे बढ़िए, फ़ारसी शायरी में मुबारक अजीम आबादी के शागिर्द सॉरी उस्ताद कौन थे, यानी कि फ़ारसी शायरी में मुबारक अजीम आबादी के टीचर कौन थे? तो उनका नाम था अब्दुल हमीद परेशान, जो कि फ़ारसी शायरी के टीचर थे मुबारक अजीम आबादी के। ठीक है, लेकिन यहाँ पर अगला सवाल देखिए, उर्दू में मुबारक अजीम आबादी के उस्ताद कौन थे? यहाँ पर आप, आप लोगों को बताना है कि उर्दू में जो है मुबारक अजीम आबादी के टीचर कौन थे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Daag Dehlvi. Option number A is your right answer. Mubarak Azimabadi के शेरी मजमुआ का नाम क्या है? ठीक है, उनके शेर व शायरी की किताब का नाम आप लोगों को बताना है, तो उसका नाम है जलवे दाग। ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे बढ़िए कि हुकूमत हिंद ने अदबी कारगुजारियों का एतराफ़ करते हुए कितना वजीफ़ा मुकर्रर किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सौ रुपया। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। मुबारक अजीम आबादी कहाँ तक तालीम हासिल किए? तो मुबारक अजीम आबादी जो है वो तालीम हासिल किए थे सिर्फ मैट्रिक तक। ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अहमद फ़राज़ की पैदाइश कब हुई? तो इनकी पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी को। Option number B. Ahmad Faraz की पैदाइश कहाँ हुई? इसका आंसर आप लोग को मालूम होना चाहिए। अहमद फ़राज़ की पैदाइश हुई थी पेशावर में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ देखिए अगला सवाल है कि अपनी मौत से चंद माह पहले अहमद फ़राज़ बिहार के किस शहर में आए थे? तो अपनी मौत से कुछ महीने पहले जो है अहमद फ़राज़ दरभंगा में आए थे। जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को क्या कहते हैं? ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गैर मुरद्दफ़। जिस गज़ल में रदीफ़ ना हो उस गज़ल को गैर मुरद्दफ़ कहते हैं। ठीक है, दक्कन के किस शायर के ज़रिए उर्दू गज़ल शुमाल तक पहुंची? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वली दकनी। ठीक, चलिए आगे बढ़िए अगले क्वेश्चन की तरफ।
देखिए अगला क्वेश्चन है कि अहमद फ़िराज़ की शायरी के कुल कितने मजमुए शाये हुए हैं? तो अहमद फ़िराज़ की शायरी के कुल कितने यानी कि कितने किताब प्रकाशित किए गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह, ऑप्शन नंबर ए। गज़ल के आखिरी शेर को क्या कहते हैं? ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। गज़ल के आखिरी शेर को मक्ता कहते हैं। और गज़ल के पहले शेर को क्या कहते हैं? तो गज़ल के पहले शेर को हम लोग बोलते हैं मतला। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। अब देखिए अगला सवाल है कि गज़ल अरबी के किस सिन्फ से माखूज़ है? तो गज़ल जो है वो कसीदे के तशबीब से माखूज़ है। ऑप्शन नंबर डी हो गया आप लोगों का सही जवाब। अहमद फ़िराज़ किस यूनिवर्सिटी के लेक्चरर हुए? तो अहमद फ़िराज़ जो है वो पेशावर यूनिवर्सिटी के लेक्चरर हुए थे। चलिए आगे बढ़िए फटाफट। हसन नईम की पैदाइश कब हुई? तो हसन नईम की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में। Option number C is your right answer. Hasan Naeem किस हसन नईम की पैदाइश पटना के किस ज़िले में हुई? तो वो हुआ था अजीमाबाद में। पटना के अजीमाबाद में जो है हसन नईम का जन्म हुआ था। हसन नईम किस अदारा में डायरेक्टर के अहदे पर मामूर थे? तो वो था गालिब इंस्टीट्यूट। ठीक है, गालिब इंस्टीट्यूट में हसन नईम जो है डायरेक्टर के पोस्ट पर मामूर थे, डायरेक्टर के ओहदे पर मामूर थे। ठीक है, आगे बढ़िए। हसन नईम किस शीबे में मुलाजमत करते थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, वज़ारत ख़ारजा। हसन नईम का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो हसन नईम का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी को मुंबई में। Option number B is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए कि मसफ़ी की पैदाइश कब हुई? तो मशफ़ी की पैदाइश हुई थी सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी को। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। अगला क्वेश्चन, अहमद फ़िराज़ किस अदारा के मैनेजिंग डायरेक्टर रहे? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, National Book Foundation Pakistan के जो है अहमद फ़िराज़ मैनेजिंग डायरेक्टर रहे थे। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए आगे बढ़िए।
हम्म चलिए देखिए अगला सवाल है कि परवीन शाकिर की पैदाइश पाकिस्तान के किस शहर में हुई? तो परवीन शाकिर की पैदाइश पाकिस्तान के कराची में हुई थी। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे देखिए परवीन शाकिर की पैदाइश कब हुई थी? तो परवीन शाकिर की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। Option number B is your right answer. Parveen Shakir के वालिद का नाम क्या था? तो उनके वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था Saqib Hussain. Option number C हो गया आप लोगों का सही जवाब। परवीन शाकिर के वालिद हिजरत करके कहाँ गए थे? ठीक है, यानी कि परवीन शाकिर के जो पिताजी हैं वो हिजरत करके मतलब माइग्रेशन करके कहाँ गए थे? तो वो पाकिस्तान गए थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए। देखिए अगला सवाल है कि परवीन शाकिर की शादी किससे हुई थी? तो
तो परवीन शाकिर की शादी हुई थी डॉक्टर नसीर अली से, ये तो आप लोगों को मालूम ही होगा। अब देखिए अगला सवाल है कि परवीन शाकिर मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किया, यानी कि परवीन शाकिर जो है वो अपना मैट्रिक का इम्तहान, मैट्रिक का एग्ज़ाम किस स्कूल से पास की थी? तो वो था Razia girls college. Option number A is your right answer. Irfan Siddiqui कब और कहाँ पैदा हुए? तो उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को बदायूँ में पैदा हुए थे। चलिए फटाफट आगे बढ़िए। इरफान सिद्दीकी का ताल्लुक किस खानदान से था? तो ये तो मालूम ही होगा आप लोगों को, Sheikh Siddiqui. Option number A is your right answer. Irfan Siddiqui ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? तो वो पास किए थे उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में। Option number B is your right answer. Next question की तरफ बढ़िए। मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी अपने अहद के सर सैयद समझे जाते थे, यह इरफान के कौन थे? तो ये जो थे इरफान सिद्दीकी के दादा थे। Option number A is your right answer. Next question देखिए, इरफान सिद्दीकी ने मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा कहाँ से हासिल किया? तो इरफान सिद्दीकी जो है मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा दिल्ली से हासिल किए थे। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए आगे बढ़िए। इरफान सिद्दीकी ने किस इरफान इरफान सिद्दीकी के मजमुए किस नाम से यकजा तौर पर शाये हुए, यानी कि इरफान सिद्दीकी का जो किताब है वो किस नाम से प्रकाशित हुआ? तो उसका नाम था दरिया। ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़िए, इरफान सिद्दीकी का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो इनका उनका इंतकाल यानी कि उनकी मौत हुई थी 2004 ईस्वी को बदा सॉरी लखनऊ में, 2004 को लखनऊ में। ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश कब हुई? तो ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश हुई थी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोग का सही जवाब। चलिए अगला सवाल है कि ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में हुई? तो ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश हुई थी गोरखपुर में, और गोरखपुर में पैदा हुई हुए थे ये, इसीलिए ये ज़फ़र गोरखपुरी के नाम से मशहूर हो गए। ठीक है, तो ये तो बहुत आसान है, याद भी होगा आप लोगों को, ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश गोरखपुर में। चलिए आगे बढ़िए। अगला सवाल है कि ज़फ़र गोरखपुरी का एक मजमुआ बच्चों के लिए भी है, उसका नाम बताइए। यानी कि ज़फ़र गोरखपुरी का एक किताब जो है वो बच्चों के लिए भी प्रकाशित किया गया है, तो उस किताब का क्या नाम है? तो उस किताब का नाम है सच्चाइया। ऑप्शन नंबर ए। दोहे में कितने मिसरे होते हैं? तो दोहे में दो मिसरे होते हैं, दो से दोहा, दो से दो। ठीक है, दोहे में दो मिसरे होते हैं। उर्दू दोहे किस शायरी के तोस्त से उर्दू में आए हैं? तो वो है हिंदी। पहले हिंदी में दोहा लिखा जाता था और देखते देखते हिंदी से उर्दू में भी दोहा लिखा जाने लगा। ठीक है, तो हिंदी के तोस्त से जो है उर्दू दोहा उर्दू में आया है। चलिए आगे बढ़िए। सलाम मछली शहरी किस सिन्फ शायरी के शायर हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, नज़्म। सलाम मछली शहरी जो है वो नज़्म के नज़्म लिखने वाले शायर हैं, नज़्म लिखा करते हैं, पोएम। जमुना नदी हमारे मुल्क के किस सूबे से गुजरती है? तो जमुना नदी जो है वो उत्तर प्रदेश से होकर गुजरती है। सलाम मछली शहरी की पैदाइश उत्तर प्रदेश के किस शहर में हुई? तो सलाम मछली शहरी की पैदाइश हुई थी उत्तर प्रदेश के जौनपुर में। ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोगों का सही जवाब। अब देखिए अगला सवाल है कि मछली शहर यानी कि मछली शहरी की पैदाइश जौनपुर के किस कस्बे में हुई। देखिए यहाँ पर गलत लिखा गया है तो ये काट दी हूँ कि मछली शहर की पैदाइश, मछली शहरी, सलाम मछली शहरी की पैदाइश जो है उनका जन्म जौनपुर के किस कस्बे में हुआ? तो वो हुआ था मछली शहर में, मछली शहर में हुआ था, तभी तो ये मछली शहरी के नाम से मशहूर भी हो गए। ठीक है, अगला सवाल देखिए, सलाम मछली शहरी का असल नाम क्या था? भले ही वो सलाम मछली शहरी के नाम से मशहूर हो गए थे, लेकिन उनका रियल नेम क्या था? तो उनका रियल नेम था अब्दुल सलाम। ठीक है, option number A is your right answer. Next question देखिए, सलाम मछली शहरी के वालिद का नाम क्या था? तो सलाम मछली शहरी के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था अब्दुल रज़्ज़ाक। सलाम मछली शहरी के दादा का नाम क्या था? तो उनके दादा का नाम था मोहम्मद इस्माइल। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों के उर्दू के बुक का सारा Objective Question, जिसको आप लोग एक एक करके देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। सारे के सारे Objective Question पर आप लोग को कमांड कर लेना है, सारा का सारा Objective Question आप लोग को याद कर लेना है ताकि आप लोग के उर्दू का एग्जाम बहुत ही बढ़िया जाए। ठीक है, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।